Hello friends, स्वागत है हमारे चैनल math solver trick पर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे मैथ के एक बेहतरीन टॉपिक के बारे में जिसका नाम है बहुभुज बहुभुज यानी पॉलीगन। इंग्लिश में से हम पॉलीगन कहते हैं। तो ट्रिक के जरिए जानेंगे फ्रेंड्स कि इसके क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। जैसा कि आपको थंबनेल से भी पता चल रहा होगा कि ये आपका जो टॉपिक जो है ये बहुभुज का है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपके जितने भी एग्ज़ाम है, चाहे आपका SSC CGL हो, CPO हो, CHSL हो, या आपका DRDO MTS हो, या अभी हाल ही फिलहाल में आपका NTPC का एग्ज़ाम और GROUP D का एग्ज़ाम जो पढ़ने वाला है, ठीक है, तो उसमें भी ये आपको महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का कार्य करेगी। तो फ्रेंड्स बिना किसी देर करते हुए बढ़ते हैं आगे। लेकिन फ्रेंड्स एक आपको और सूचना देना है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे। पहले देख लीजिए इसका पहला आपका क्या ट्रिक्स है और उस पर आधारित आपका क्वेश्चंस भी दिया गया है। तो बढ़ते हैं आगे। तो ध्यान दीजिए, पहला आपका फॉर्मूला इसमें क्या कह रहा है कि बहुभुज के कुल अंतः कोणों का योग बराबर। तो इस फॉर्मूला को आप याद रखिएगा, इसका एक फॉर्मूला होता है n minus two into one eighty degree और सेकंड फार्मूला होता है two n minus four into ninety degree, जहाँ एन बराबर क्या है, तो एन बराबर है नंबर ऑफ साइड, ठीक है, भुजाओं की संख्या है। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बस एन के जगह पर क्या रखना है, वो आपका नंबर ऑफ साइड है, ठीक है। तो ये दो फार्मूला को आप अप्लाई कर सकते हो, यही आपका दो फार्मूला काम करेगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन में कि किस प्रकार से क्वेश्चन रह सकता है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि किसी षटभुज के कुल अंतः कोणों का योग कितना होगा। षटभुज कहने का मतलब छः भुजा, यानी कहने का मतलब इसमें बोल रहा है कि n बराबर कितना हो जाएगा छः, क्योंकि षटभुज बोल रहा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, बस उस फॉर्मूला को अप्लाई कर देना है, n minus two, तो n के जगह पर हमें सिक्स रखना है, माइनस टू करना है और इंटू वन एट्टी डिग्री था फ्रेंड्स, वन एट्टी डिग्री, ठीक है, तो वन एट्टी डिग्री लिख देना है। बताइए छः में दो जाएगा तो कितना बचेगा, तो चार, और मल्टीप्लाई कितना कर देंगे वन एट्टी डिग्री, तो बताइए कितना हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सात सौ बीस डिग्री, ठीक है। तो अंतः कोणों का योग कितना हो जाएगा सात सौ बीस डिग्री। I hope friends ये चीज़ें आपको समझ में आई होगी। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। आगे क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बोल रहा है फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि किसी बहुभुज के कुल अंतः कोणों का योग एक हज़ार अस्सी डिग्री है, तो बहुभुज कैसा होगा, मतलब नंबर ऑफ साइड पूछ रहा है कि n का मान कितना होगा। तो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि बहुभुज के कुल अंतः कोणों का योग का क्या फॉर्मूला होता है। तो फॉर्मूला पहले आप लिख लीजिए n minus two, ठीक है, और इंटू कितना था वन एट्टी डिग्री, तो 180 डिग्री हम लोगों ने कर लिया। और बताइए ये पूरा का मान कितना दिया हुआ है, एक हज़ार अस्सी डिग्री, ठीक है। तो हमें तो एन का मान निकालना है ना, पहले यहाँ से आप काट लीजिए, one zero one zero cancel हो गया, अठारह छः का टोटल से होता है ना, ठीक है, यानी छः बार में ये कटेगा। तो बताइए यहाँ पर एन बराबर कितना हो जाएगा, ये माइनस में टू है तो उस साइड में आपका जाएगा तो कितना हो जाएगा प्लस में, तो टू प्लस सिक्स <coughs> जोड़ेंगे तो <coughs> कितना होगा, ठीक है, तो ये आपका आठ हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर कितना हो जाएगा, आठ। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है देखिए, आगे आपका सेकंड फार्मूला आपका आ गया है। तो सेकंड फार्मूला, वो आपका फार्मूला खत्म हो चुका है, वो पहला फार्मूला था, अब ये सेकंड फार्मूला है। तो आपका सेकंड फार्मूला ध्यान दीजिए, कह रहा है कि समबहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण, इसमें समबहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण लगा है, समबहुभुज, ठीक है। तो इसका फार्मूला आप याद रखिएगा, N minus two, N minus two, ठीक है, इंटू वन एट्टी डिग्री और बटा में कितना है, ठीक है, पूरे बटा में आपका एन है, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला कुछ इस प्रकार से friends, N minus two into one eighty degree और अपॉन एन, ठीक है। तो बस इस फॉर्मूला को आपको अप्लाई करना है। तो चलिए नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन आपके सामने है फ्रेंड्स, यही क्वेश्चन का जवाब आपको देना है। तो इसमें क्या बोल रहा है कि किसी बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण एक सौ बासठ डिग्री है तो भुजाओं की संख्या कितना होगा। तो वो आप बता दीजिए कि भुजा की संख्या कितना होगा। देखिए इसमें आपको क्या बोल रहा है, किसी बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण, ठीक है। तो अभी अभी मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, वो फार्मूला क्या था, थोड़ा सा फार्मूला पर ध्यान दीजिए, एन माइनस टू, ठीक है, और इंटू कितना था वन एट्टी डिग्री और अपॉन कितना करेंगे तो एन कर देंगे, और इतना बराबर हम कर देंगे वन सिक्स टू, ठीक है, इतना डिग्री। अब हमें कुछ करना नहीं है इसमें, आपको बस इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देना है, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिएगा तो वही आपका आंसर आएगा। तो आप जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसका करेंगे तो बताइए इधर एक तो इधर करेंगे तो कितना हो जाएगा, इधर तो आपका वही रह जाएगा एन माइनस टू और वन एट्टी डिग्री हो जाएगा, और इधर करिएगा इसको गुना कर लीजिए तो कितना हो जाएगा एक सौ बासठ डिग्री और इंटू एन, ठीक है। इतना दूर आपको समझ में आ गया होगा। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इस अस्सी, इस एक सौ अस्सी को गुना को एन से कर लेना है, फिर इसी एक सौ अस्सी को गुना को टू से करना है। तो गुना करके बताइएगा कितना कितना होता है। तो जब आप गुना करेंगे तो गुना करने पर आपका कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी एन और माइनस तीन सौ साठ हो जाएगा। और इधर कितना था वन सिक्स टू एन, तो बताइए एन का तुलना एन से करिएगा तो ये आपका प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। तो एक सौ अस्सी में बासठ जब आप घटाइएगा तो कितना हो जाएगा अठारह एन, ठीक है। और ये माइनस में है तो उस साइड जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा तीन सौ साठ, ठीक है। तो बटा इसमें बताइए कितना, कितना बार में कटेगा, तो बीस बार में कट जाएगा, यानी एन का मान कितना हो जाएगा, तो एन का मान आपका बीस डिग्री होगा। तो फ्रेंड्स इसमें ज़्यादा आपका देखिए, अगर आपको फार्मूला पता रहेगा तो मुश्किल से तीन से चार सेकंड में ये आपका हिसाब बनकर तैयार हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब आगे बढ़ते हैं। देखिए ये आपका नेक्स्ट फार्मूला है। नेक्स्ट फार्मूला आप ध्यान दीजिए, कह रहा बहुभुज के डायगोनल की संख्या, डायगोनल मतलब विकर्ण होता है, ठीक है। तो बहुभुज के विकर्णों की संख्या का भी एक फार्मूला होता है फ्रेंड्स, और वो फार्मूला आपका होता है, क्या होता है, n into n minus three, ठीक है, और अपॉन टू। तो ये आपको जब डायगोनल दिया हुआ रहेगा तब ये फार्मूला आपको लगाना है, ठीक है, n into n minus three और <coughs> अपॉन एन, ठीक है। तो चलिए इस पर हम आधारित क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में आपका क्या बोल रहा है कि किसी अष्टभुज के, ये विकर्ण लिखा हुआ है, ठीक है, इसे आप सुधार लीजिएगा, ये आपका विकर्ण लिखा हुआ है, ठीक है। विकर्णों की संख्या क्या होगी, तो कुछ करना नहीं, हमें बस फार्मूला अप्लाई करना है n into n minus three by two. तो एन, तो एन के जगह पर अष्टभुज ना है, अष्टभुज कहने का मतलब आठ भुजा, तो एट और फिर एट माइनस थ्री और बाई कितना हो जाएगा टू। बस इससे आपको कुछ करना नहीं है। बताइए एट में थ्री जाएगा तो कितना बचेगा फाइव और अपॉन टू, तो दो चके आठ, यानी कितना हो जाएगा चार पचे आपका बीस हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे आपका एक फॉर्मूला है फ्रेंड्स, ये आपका फॉर्मूला है समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का फॉर्मूला है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है 360 डिग्री बटा एन होता है। तो इस फॉर्मूला को आप ख्याल रखिएगा। इस पर आधारित हम क्वेश्चन देखते हैं आगे। तो देखिए ये आगे आपका एक क्वेश्चन आ गया है, इसमें क्या बोल रहा है कि किसी अष्टभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का मान निकाल दीजिए कि कितना होगा। तो अभी <coughs> अभी अभी मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था फ्रेंड्स, 360 डिग्री बटा एन लगा देना है, ठीक है। तो बताइए 360 हो जाएगा और अपॉन, ठीक है, अष्टभुजा कहने का मतलब एट, तो बस आप एट से काट लीजिएगा, तो काटेगा तो ये 45 बार में 45 बार में कट जाएगा, यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा 45 डिग्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन में आगे आपका फिर फॉर्मूला है, एक फॉर्मूला आप याद रखिएगा कि प्रत्येक अंतः कोण प्लस प्रत्येक बाह्य कोण बराबर 180 डिग्री, ठीक है। ये आपको <coughs> फॉर्मूला याद रखना है कि प्रत्येक अंतः कोण और प्रत्येक बाह्य कोण का मान जो होता है दोनों को जोड़कर 180 डिग्री के बराबर होता है। तो चलिए इस पर हम क्वेश्चन देख लेते हैं आगे क्या है इस पर क्वेश्चन।
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हो इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि किसी बहुभुज का प्रत्येक अंतःकोण 120 डिग्री है, ठीक है, तो बाह्य कोण का मान बता दो, ठीक है। तो अंतःकोण आपका दिया हुआ है, ठीक है, अंतःकोण आपका दिया हुआ है 120 डिग्री, तो बाह्य कोण बताना है। तो मान लीजिए कि अंतःकोण आपका एक्स है और बाह्य कोण आपका बाई है, ठीक है। तो अभी अभी हमने क्या पढ़ा है, 180 डिग्री के बराबर होता है। तो बताइए यहाँ से x का जो आपका अंतःकोण कितना है 120, तो प्लस बाई, ठीक है, इधर 180 डिग्री हो जाएगा। तो बताइए ये प्लस में इस साइड में जाएगा तो आपका क्या बन जाएगा माइनस, तो 180 में 120 जाएगा तो कितना बचेगा 60, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो 60 डिग्री इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, तो वो लास्ट क्वेश्चन का जवाब आपको देना है, ठीक है। हल्का ही है, ठीक है, थोड़ा सा आप दिमाग लगाइएगा बन जाएगा। तो कमेंट बॉक्स में आप उसका उत्तर बताइएगा, ठीक है। तो ये मैं आप पर छोड़ रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में आप उत्तर दीजिएगा, अगले वीडियो में मैं उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करवा दूंगा। तो देख लीजिए वो क्वेश्चन क्या है, कह रहा है उस बहुभुज की भुजा कितनी होगी, मतलब एन का मान निकालने के लिए बोल रहा है, जिसका बाह्य कोण, ये बाह्य लिखा हुआ है, ठीक है, ये बाह्य लिखा हुआ है, ठीक है, बाह्य कोण एवं अंतः कोण का अनुपात एक अनुपात पाँच है। तो ये आप कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिएगा, ठीक है। अगले वीडियो में मैं इसका सॉल्यूशन करवा दूंगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट कर दें और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर दें। बगल में बेल आइकन का निशान होगा तो उसे भी आप प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिल सके। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।